Tend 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 का हिंदी अर्थ होता है फिरना, ढलना, पहुंचना, चला जाना या राह लेना। आइए दोस्तों, आज हम इस Word को समझेंगे कुछ एग्जाम्पल के साथ। नंबर एक, पुरुष महिलाओं की तुलना में बाद में शादी करते हैं। इसी तरह दूसरा एग्जाम्पल है हमारा women tend to live longer than man. इसका हिंदी अर्थ होता है महिलाएं पुरुषों की तुलना में अधिक समय तक जीवित रहती हैं। इसी तरह तीसरा और आखिरी एग्जाम्पल है हमारा children tend to get pushed back in crowds. इसका हिंदी अर्थ होता है भीड़ में बच्चों को पीछे ढकेलने की प्रवृत्ति होती है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इन एग्जाम्पल के माध्यम से Tend का हिंदी अर्थ काफ़ी अच्छे समझ गए होंगे। तो दोस्तों, ऐसे ही अंग्रेजी शब्दों को हिंदी में समझने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।